कि मॉर्निंग इस्ट्वेंट्स मैं आरह से गरबार कैसे आप सभी ओके सभी एच्छे होंगे क्लास इवन्त मैतमेटिक्स की बात कर रहे हैं और चैप्टर टू फंक्शन डेसिमल की एकसाई चल रही थी पॉइंट फॉर हमने पहले कर आया था टू पॉइंट फाइब करेंगे हैं और फर्स्ट कोशन केहता है हमारा कि कौन सा जो डेसिमल नम्बर है वह बड़ा है विच इस ग्रिटर तो हम चेक करते हैं वह वेरी सिंपल काउंटिंग तो आ दी होंगी ना पॉइंट वाली बना पॉइंट वाली तो अगर मैं इसी की बात करता हूं फर्स्ट पार्ट की बात करता हूं उसमें से वन पंट थिसे वन और वनपॉइंट पॉर्स नाइन तो वन वन फॉइंट पॉइंट थ्री या ठिनक फोर तो यह बड़ा ऑगया ढर बड़ा टिक हो कि intercept है अ कि ही बढ़ा हो गया इसी क्रम में आप जितने भी पार्ट है सब को सॉल्व करेंगे वीडियो को पॉस करके नोट कर लो और फिर मैं कुश्चन नमार टू की तर बढ़ता है इस्वर ध्यांद है हमें क्या डेसिमल में यूज करना है और डेसिमल में क्या करना है जितने भी हमें पै सबस्था था तो रूपीज और सेंट तो सेंट भी पैसे की बात करता हुं तो फसेखने डिधे बाद पॉंट गया ौएगए पॉइंस्ट के बाद पॉइंसिरी कि 7 रुपीज 7 पैसे तो 7 रुपीज तो है यह न और पैसे को बना वाव रूपीज में तो 100 से डिवाइड देना पड़ेगा क्यूंकि कि स्केल होता है 1 पैसे इकल टू 1 by 100 रुपीज तब माइस्ट्रॉंड 7 पैसे का 7 मल्टिपलै किया 1 का 1 था तो 7 का 7 सेवन पॉइंट में करना था चलिए कोश्चन नमबर थर्ड की तरफ बढ़ते हैं बागी सेंट पार्ट है आप कोश्चन नमबर त्री रेखते हैं एक पार स्केल देख लेंगे स्केल के बाद आप समझ जाएंगे कि वन मिली मीटर में मैं सेकेंड पार्ट बताने जा रहा और कितने सेंटिमेटर होते हैं कितने मीटर और कितना किलो मीटर उसके बाद 35 का मुट्पिलियं करते चलेंगे तो मैं आपको फर्स्ट रूट बताता हूं कि 1 e-m. mm. में 1 by 10 cm होते हैं अब उसके बाद मुझे क्या F fellows करना है कि 35 mm मैं मैं थैंटनी पार्ट फाइवियं किया सेम कंडिशन में निकाल दिया वन एमम में कितने किलोमिटर वन वाई वन टू थ्री फॉर फाइब सिक जीरो आएंगी वन अपॉन में और थर्टी फाइब करने के बाद हमाई आंसर मिल जागा पॉइंट में यह आंसर एसे केजी में यूज करना है आप देख पा रहें मैंने लएक है किलोहक्टोहक्टोदेमीटर डेसी संटी मिली मिटर इक किखंगे इस Μिली सेंटी देसी मिली मिटर चलिए इसके छी साफ से निकाल आंगे और question no 5th की बात करते है चलिए question no 5th की बात करें बढ़ाईजिए अब देख ले आए कि उनको क्या करना है हमें exponent करना है very simple x. में क्या होता है आप सभी जाने कि दिको exponent form क्या होती है simply तरीकिज सक्षार्ट लिखा मैंने 20 and 0.0 and 0.03 भी ऐसे लिख सकता हूं इसको मैं और इसको और मुझे एक्सपनेट करना था तब मैंने लिखा इसको ट्वंटी एंड जीरो वाई टैन एंड थ्री भाई हंड़ेट इसको मैं सॉल्प करमा तो यहीं याएगा ना है टू डिट के बाद पॉइंट था तो जीरो लगा दी मैंन क्योंको टू के बाद पॉइंट है तब आपकी बास समझमा ही होगी नेक्ट शलती है कुश्चन नमर शिक्स प्लेस निकालना है और बहुत इजी है पॉइंट में और बना पॉइंट में जहां भी है वही देखना उसकी वैल्यू क्या है उसका प्लेस का यह फाइंड करना ह है तो यहां पड़ता हूं यह मैं देखता हूं प्लेस पर है कर दिया ट्वंटी इस दा प्लेस वैल्यू ऑफ टू फॉंटी वन पॉइंट थ्री सेवन में इदर बात करता हूं तो टू लेकिन पॉइंट में एक डिजिक्ट के बात है तो एक जीरो वाला में करणा पाड़ी का टाम से हुआ है कि मैं थर्ड पार्ट की बार कुद रहां और थर्ड पार्ट है थर्द पार्ट होगे हमारा फॉर्थ पार्ट के बात कर रहे है तो 9.42 है टू डिज के बार पॉइंट दे रखा है वाएंट टू तो मैंने टू जीरो वाले नम्र से डिवा स्काइट की आई इन कि वा प्राइट करें तो तूम इसक्स आपका कुलीट हुआ अब बात करने कोशन सेवन ऐट नाइन जो कि भिहदासा करने आप देखें आप बीडियो को पोस्ट करके आप नोट कर सकते हैं कुश्चन नमर 789 बीडियो को पोस्ट करो और पोस्ट करने के बाद नोट कर लो और यह सारे ट्राइब करना है बड़े एजी कुश्चन है थैंक यू वेरी मुच